हाल ही में कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा था कि इंडियन प्रीमियर लीग के दूसरे फेज के मुकाबले लोकसभा चुनाव की वजह से दुबई में खेले जा सकते हैं। हालांकि अब भारतीय cricket कंट्रोल बोर्ड के सचिव जय शाह ने शनिवार 16 मार्च को इन अटकलों को खारिज कर दिया है और उन्होंने कहा है कि आईपीएल के मुकाबले विदेशों में नहीं खेले जाएंगे। 21 मुकाबलों का शेड्यूल हुआ है जारी। ऐसे में उम्मीद जताई जा रही है कि बीसीसीआई अब कुछ ही दिनों में दूसरे फेज का शेड्यूल भी जारी कर देगा। आज से 23 दिनों पहले बीसीसीआई ने फेज वन का शेड्यूल जारी कर दिया है। शेड्यूल के अनुसार टूर्नामेंट की शुरुआत 22 मार्च से होगी, जो 7 अप्रैल तक चलेगी। इन 17 दिनों में कुल 21 मुकाबले खेले जाएंगे। इस दौरान चार डबल हेडर मुकाबले देखने को मिलेंगे।